GDS to postman के एक नए लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं PRODUCT AND SERVICES के बारे में, उत्पाद और सेवाएं के बारे में। तो इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे? MAILS, BANKING, REMITTANCE, INSURANCE और STAMPS के बारे में पढ़ेंगे। हमारा थोड़ा सा लंबा टॉपिक है, इसलिए इसकी दो या तीन वीडियो बना देंगे। तो इसमें सबसे पहले जो हमारे पास MAILS आती हैं, MAILS हमारे पास दो प्रकार की होती हैं, एक FIRST CLASS MAIL होती है और एक SECOND CLASS MAIL होती है। आप चाहे mts की तैयारी कर रहे हो, POSTMAN की तैयारी कर रहे हो या PA की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये सभी के लिए कॉमन है, क्योंकि PRODUCT AND SERVICES आपके सिलेबस में है, आपके mts के सिलेबस में भी है, PA के सिलेबस में भी है और POSTMAN के सिलेबस में भी है। तो इसमें हमारे पास जो MAILS होती हैं ये हो गई हमारे पास दो प्रकार की, कौन कौन सी हो गई? फर्स्ट क्लास और SECOND CLASS MAIL, प्रथम श्रेणी की और द्वितीय श्रेणी की डाक। अब जो हमारे पास FIRST CLASS MAIL आती है, इसमें क्या क्या आता है? इसमें हमारे पास तीन प्रकार की मेल आती हैं, लेटर्स आते हैं, पोस्ट कार्ड आते हैं और लेटर कार्ड। आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखना है कि जो हमारी FIRST CLASS MAIL होती है इसमें लेटर्स, पोस्ट कार्ड्स और इनलैंड लेटर कार्ड्स, ये तीनों आते हैं, तीन प्रकार की होती है। Free air transmission wherever possible in India. अब क्वेश्चन कैसे पूछ लिया जा सकता है कि बताइए कौन सा ऐसा आर्टिकल है या कौन सी ऐसी मेल है जिसका फ्री एयर ट्रांसमिशन होगा इंडिया में। तो आपके पास ऑप्शन में लेटर दिया होगा, बुक पैकेट, रजिस्टर न्यूज़पेपर, ऐसे करके ऑप्शन दिए होंगे। तो आपको ये तीनों याद रखने हैं, इनको जहाँ भी पॉसिबल हो, जहाँ भी संभव हो, इनको फ्री एयर ट्रांसमिशन दिया जाता है। उसके बाद हमारे पास SECOND CLASS MAIL, जो हमारी SECOND CLASS MAIL आती है, द्वितीय श्रेणी की डाक आती है। इसमें हमारे पास आते हैं book packet, sample and pattern packet, book packet containing printed books, registered newspaper, book packet containing periodicals, parcel और ब्लाइंड लिटरेचर। तो इसमें हमारे पास सात प्रकार की द्वितीय श्रेणी की डाक आ गई और प्रथम श्रेणी की डाक में हमारे पास टोटल टाइप्स कितने हैं? तीन। नो फ्री एयर ट्रांसमिशन। और जो हमारी SECOND CLASS MAIL होती है इसका फ्री एयर ट्रांसमिशन नहीं होता है if sent by air normal postage plus air surcharges. अगर इसको बाई एयर इसका कहीं पे ट्रांसमिशन होना है तो नॉर्मल जो पोस्टेज चार्जेस हैं उसके साथ साथ एयर सरचार्जेस भी लगे, लगेंगे, वो भी साथ में देने पड़ेंगे। PREMIUM PRODUCT, speed post, express parcel, media post, logistic post, direct post, business post, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट आपने फिर भी एक बार इसको देख लेना है। उसके बाद हमारे पास TRADITIONAL PRODUCTS, पारंपरिक उत्पाद, letters in letter card, post card, book packet, register newspaper, blind literature packet, parcel या फिर वैल्यूएबल post. इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट आप फिर भी इनको एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद है TRADITIONAL MAIL PRODUCTS, पारंपरिक डाक उत्पाद। इसमें क्या आता है हमारे पास? Letters in letter card, post card, book packet, book packet containing printed books, book packet containing periodicals, जो पत्रिकाएं होती हैं, ऐसी पैकेट्स जिनमें पत्रिकाएं होती हैं। ब्लाइंड लिटरेचर, जो हमारे अंध साहित्य होते हैं, ब्लाइंड लिटरेचर अभी आपको बार बार देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें से भी बनता है कि ब्लाइंड लिटरेचर वाले पैकेट में भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। होता है क्या ब्लाइंड लिटरेचर कि जो हम ब्लाइंड पर्सन के लिए भेजते हैं, जो अंधे व्यक्ति के लिए आपने कोई आर्टिकल भेजना है या फिर उसके थ्रू कोई भेजा जाता है आर्टिकल, तो उसको कहते हैं blind literature. Sample and pattern packet, register newspaper या फिर पार्सल। तो ये आगे हमारे पास TRADITIONAL MAIL PRODUCT में। अभी हम इनके बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास है कुछ एक इंपॉर्टेंट, जैसे CASH ON DELIVERY हो गई, BNPL, इसके बारे में पढ़ते हैं पहले, फिर उसके बाद डिटेल में इनके बारे में पढ़ेंगे।
तो सबसे पहले हमारे पास है C O D service, cash on delivery system. तो ये क्या होता है? Provide facility of collecting amount at the time of delivery. अब आप कोई आर्टिकल भेज रहे हैं, मान लीजिए उसके उसके ऊपर आपको कोई भी जो एड्रेस ही है उससे आपको चार्जेस लेने हैं, आपको उसके सामान के जो भी उसमें आप भेज रहे हैं उसके पैसे लेने हैं, तो क्या किया जाता है कि आप उसको सी ओ डी सर्विस के थ्रू भेज सकते हैं। तो जब उसकी डिलीवरी की जाती है तो एड्रेसी से वो अमाउंट कलेक्ट कर लिया जाता है कि जो आपने उसके ऊपर मेंशन किया होगा कि इतने अमाउंट के लिए आप भेज रहे हैं, इतने अमाउंट के लिए आपने उसको सी ओ डी करवाया हुआ है, तो वो उस जो भी एड्रेस ही होगा उसका जो भी प्राप्त करता होगा उससे डिलीवरी के समय वो अमाउंट कलेक्ट कर लिया जाएगा। C O D is available up to fifty thousand rupees. अब जो हमारी CASH ON DELIVERY सर्विस है ये कितने रुपए तक आप भेज सकते हैं? अगर आपने सी ओ डी के थ्रू कोई भी आर्टिकल भेजना है तो आप मैक्सिमम कितने तक भेज सकते हैं? फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक। C O D service is available to express parcel, business parcel और स्पीड पोस्ट कस्टमर। तो जो हमारी CASH ON DELIVERY वाली सर्विस है ये हमारे एक्सप्रेस, बिजनेस और स्पीड पोस्ट ग्राहकों के लिए होती है। Specified amount recovery from addressee not exceed fifty thousand rupees. तो ये हमने अभी पीछे पढ़ा कि हमारी जो सी ओ डी सर्विस है मैक्सिमम हम कितने रुपए तक भेज सकते हैं? फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक भेज सकते हैं। Such articles do not contain coupon, ticket, certificates, introduction designed for the sale. Snowball system के रूप में माने जाने वाली सामग्री के लिए डिजाइन किए गए परिचय पत्र, प्रमाण पत्र, कूपन या टिकट, इस तरह की सामग्री इसमें शामिल नहीं है। जो हमारी CASH ON DELIVERY सिस्टम है इसमें हम क्या क्या नहीं भेज सकते हैं? परिचय पत्र, प्रमाण पत्र, कूपन, टिकट या इस तरह की जो भी सामग्री होती है उसको हम नहीं भेज सकते हैं। Postage charges plus insurance fees where needed. तो इसमें क्या है, हमारे पास पोस्टेज चार्जेस के साथ साथ INSURANCE फीस भी देनी पड़ती है अगर ज़रूरत पड़े तो। इसमें हमारे पास एक अमाउंट स्पेसिफाई होता है कि अगर उसके ज़्यादा का आर्टिकल है, उस अमाउंट से ज़्यादा का कोई भी आर्टिकल आप भेज रहे हैं तो उसके लिए INSURANCE अनिवार्य है, वो भी हम पढ़ेंगे आगे। अमाउंट रिकवर्ड फ्रॉम एड्रेसी और उसके ऊपर फीस कितनी लगेगी, कि अमाउंट अगर हमारे पास जो एड्रेसी है उससे अगर इतने पैसे लेने हैं तो उसके ऊपर कितनी फीस लगेगी इसके बारे में। Up to rupees five thousand rupees. अगर हमारे पास कोई भी ऐसा आर्टिकल है जो भी आपने सी ओ डी के थ्रू भेजा है, अगर उसका जो वैल्यू है वो पाँच हज़ार रुपये से नीचे नीचे है तो उसके ऊपर जो फीस लगेगी वो कितनी लगेगी? Two percent of recovered amount और fifty rupees whichever is more. जो अमाउंट रिकवर किया है एड्रेसी से उसका दो परसेंट या पचास रुपये लगेंगे, इन दोनों में से जो भी ज़्यादा होगा वो फीस के रूप में लिया जाएगा। और अगर पाँच हज़ार रुपये से अधिक है, hundred rupees plus one percent of the amount exceeding five thousand rupees. अगर हमारे पास फाइव पाँच हज़ार रुपये से अधिक है तो उसके ऊपर कैसे लिए जाएंगे? सौ रुपये लिए जाएंगे प्लस उसके बाद जितना भी अमाउंट एक्सीड होगा पाँच हज़ार रुपये से जितना भी अमाउंट अधिक होगा उसका एक परसेंट एड्रेसी से कलेक्ट किया जाएगा। आप इसको दोनों को ध्यान से देखना है।
कि इसमें हमारे पास अगर पाँच हज़ार से नीचे है तो दो परसेंट लिया जाएगा जो अमाउंट रिकवर किया है, या फिर पचास रुपये लिए जाएंगे, दोनों में से दो भी ज़्यादा होगा वो उससे कलेक्ट किया जाएगा। और दूसरा अगर पाँच हज़ार रुपये से अधिक है तो हंड्रेड रुपीज़ तो लगेंगे ही लगेंगे, साथ में जो भी अमाउंट पाँच हज़ार रुपये से अधिक है उसका वन परसेंट उसके साथ फीस के रूप में लिया जाएगा। अमाउंट रिकवर्ड फ्रॉम एड्रेसी, अब जो हमारे पास अमाउंट रिकवर किया जाता है एड्रेसी से जो प्राप्त किया जाता है, remitted to sender through e payment. और सेंडर को कैसे भेजा जाता है, जो जिसने आर्टिकल भेजा उसको थ्रू ई पेमेंट भेजा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल अच्छे से देखना है इसको कि इसको ई पेमेंट के थ्रू हमारा जो एड्रेसी होगा, जो हमारा सेंडर होगा, उसको भेजा जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास BOOK NOW PAY LATER, इसमें हमारे पास इसकी फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, आपको ये भी याद रखनी है। BNPL की फुल फॉर्म होती है BOOK NOW PAY LATER, कि आप बुक अभी कीजिए जब आपका जो भुगतान है वो बाद में किया जाएगा। तो इसमें हमारे पास जो BOOK NOW PAY LATER facility होती है किसके लिए होती है, for bulk customer agreement with department. तो जो हमारे थोक ग्राहक होते हैं, जो बल्क कस्टमर होते हैं, उनके लिए होती है हमारी BOOK NOW PAY LATER facility. अब जो हमारे बल्क कस्टमर है ये होते क्या है, provide ten thousand worth of speed post in a month, जो हमें एक कैलेंडर माह में दस हज़ार रुपये से अधिक का या दस हज़ार रुपये तक का स्पीड पोस्ट बिजनेस देते हैं उसको कहते हैं हम bulk customer. For book now pay later facility bulk customer have to agreement with designated authority and shall have to produce bank guarantee. थोक ग्राहक को नामित प्राधिकार के साथ समझौता करना पड़ता है और साथ में उसको बैंक गारंटी भी देनी पड़ती है। और किसके लिए, BOOK NOW PAY LATER अगर उसको फैसिलिटी चाहिए तो वो एक पहले नामित प्राधिकार के साथ, वो डिपार्टमेंट के साथ एग्रीमेंट करेगा, समझौता करेगा और साथ में वो बैंक की गारंटी भी देगा। Contract applicable for one year. अब जो हमारा BOOK NOW PAY LATER वाला कॉन्ट्रैक्ट होगा ये कितने वर्ष के लिए एप्लीकेबल होगा, एक साल के लिए एप्लीकेबल होगा। And approving authority renew the contract on annual basis. अनुबंध की अवधि एक वर्ष की होगी और वार्षिक आधार पर नवीकरण की सुविधा भी मिलेगी। और इसको रिन्यू कर, करेगा, इसका नवीकरण कौन करेगा, जो अप्रूविंग अथॉरिटी होगी, जो BOOK NOW PAY LATER facility वाला कॉन्ट्रैक्ट है उसको जो अप्रूव करेगी अथॉरिटी वो ही इसको रिन्यू भी करेगी। BOOK NOW PAY LATER bill prepared on monthly basis by office of posting. तो जो हमारे BOOK NOW PAY LATER वाले बिल होते हैं, अभी मैंने पीछे बताया जैसे कि इसको पहले आर्टिकल बुक किए जाते हैं, फिर उसके बाद जो भी बिल होते हैं वो बाद में इसके प्रिपेयर किए जाते हैं, वो तैयार किए जाते हैं, फिर उस सेंडर को भेजे जाते हैं जिसने आर्टिकल भेजे हैं book, BOOK NOW PAY LATER के थ्रू, फिर वो उनका भुगतान करेगा। तो ये प्रीपेयर्ड ऑन मंथली बेसिस। अब क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि BOOK NOW PAY LATER bills कैसे प्रिपेयर किए जाते हैं, तो ये मंथली बेसिस पे प्रिपेयर किए जाते हैं, तैयार किए जाते हैं बाई ऑफिस ऑफ पोस्टिंग। किसके द्वारा किए जाते हैं, जिस आर्टिकल से, जहां भी जिस पोस्ट ऑफिस से आर्टिकल भेजे गए हैं उसी पोस्ट ऑफिस द्वारा इनको प्रिपेयर किया जाता है, तैयार किया जाता है। Bill raised by seventh of next month. अब जो बिल बनेगा वो कब बनेगा, अगले महीने की सात तारीख को। अभी मान लीजिए आपने इस मंथ में BOOK NOW PAY LATER के थ्रू कोई आर्टिकल भेजा, उसके जो बिल बनेंगे वो अगले महीने की सात तारीख को बनेंगे। और बिल की ड्यू डेट, जो बिल है वो जमा कब तक करवाना होगा, before thirty days from bill generation. तो जिस दिन बिल जनरेट हुआ है, जिस दिन बिल तैयार हुआ है, उसके तीस दिन पहले पहले आपको वो बिल जमा करवाना पड़ेगा।
Fails to make payment by due date, अगर आप ड्यू पेमेंट से, ड्यू डेट से पहले पहले उस बिल का भुगतान नहीं करते हैं तो पेनल्टी ट्वेल्व परसेंट पर एनुम, तो वार्षिक दर के ट्वेल्व परसेंट वार्षिक दर के हिसाब से आपको उसके ऊपर पेनल्टी लगेगी, जुर्माना आपको देना पड़ेगा। If bulk customer make full payment during posting of speed post articles और give speed post business of fifty thousand और above in a calendar month, अगर जो हमारा स्पीड, हमारा जो बल्क कस्टमर है वो स्पीड post सामग्रियों को भेजते समय ही पूरा भुगतान कर देता है या फिर वो एक कैलेंडर माह में पचास हज़ार रुपये या इससे अधिक का स्पीड post बिजनेस देता है तो entitled, entitled to get discount, तो वो छूट का पात्र होगा, उसको डिस्काउंट मिलेगा। For this facility head of circle and post master general gives approval. तो जो हमारी BOOK NOW PAY LATER वाली फैसिलिटी है इसके लिए आपको किसकी अप्रोच करनी पड़ेगी, किसके पास पहुंचना पड़ेगा, हेड ऑफ सर्कल के पास आपको अप्रोच करनी पड़ेगी। और उसके बाद जो हेड ऑफ सर्कल है वो पी, जो हमारा पोस्ट मास्टर जनरल होता है उसको भेजेगा आगे, जो भी आपने एप्लीकेशन वगैरह भेजी होगी उसके बाद जो पोस्ट मास्टर जनरल है वो इसके बारे में अप्रूवल देता है। अब हमारे पास आती है स्पीड post, जो हमारी डोमेस्टिक स्पीड post होती है, घरेलू स्पीड post होती है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1986 में। अब हमारे पास स्पीड post भी दो प्रकार की, एक INTERNATIONAL SPEED POST होती है E M S express mail service, और दूसरी हमारे पास स्पीड post आती है डोमेस्टिक वाली जो घरेलू स्पीड post है, और इसकी शुरुआत 1986 में हुई थी। Speed post provides express and time bound delivery of letters and parcel weighing up to 35 kilograms. तो स्पीड post में क्या होता है कि आपका जो आर्टिकल है वो एक्सप्रेस मतलब कि शीघ्र से शीघ्र उसकी डिलीवरी होती है, और उसमें टाइम बाउंड होता है कि उसमें आपको पहले ही पता होता है कि आपका जो आर्टिकल है इतने दिन के भीतर भीतर उसकी डिलीवरी हो जानी है। उसमें पहले से ही टाइम फिक्स होता है कि इतने दिन के भीतर भीतर आपका आर्टिकल यहाँ पे पहुँच जाएगा। और जो मैक्सिमम इसकी वेट लिमिट है स्पीड post आर्टिकल की वो कितनी है, 35 किलोग्राम्स। आप 35 किलोग्राम्स तक कोई भी स्पीड post आर्टिकल भेज सकते हैं। उसके बाद हमारे पास जो फीचर्स हैं इसके, जो हमारे पास स्पीड post है इसके फीचर्स क्या क्या है। INSURANCE अप टू 1 लाख, तो इसमें आपको INSURANCE मिल जाती है 1 लाख रुपए तक। 24 hours booking in major cities, तो कुछ एक मेजर सिटीज़ में, बड़े शहरों में आपको इसकी 24 आवर्स बुकिंग मिल जाएगी, आप कभी भी बुक कर सकते हैं। Internet based track and trace facility, उसके बाद आप इसको ट्रैक भी कर सकते हैं, ट्रेस भी कर सकते हैं इंटरनेट के माध्यम से। Delivery information on S M S, उसके बाद आपको डिलीवरी की इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती है, जो वितरण की सूचना है वो भी मिल जाती है एस एम एस के through. Free pickup for bulk and corporate customers, उसके बाद जो थोक ग्राहक हैं या कॉर्पोरेट कस्टमर्स हैं, जो कॉर्पोरेट ग्राहक हैं, उनको फ्री पिकअप की सुविधा भी मिल जाती है। BOOK NOW PAY LATER वाली फैसिलिटी भी मिल जाती है। उसके बाद मैंने जैसे पीछे बताया कि हमारे पास BOOK NOW PAY LATER facility किसको मिलती है, स्पीड post ग्राहकों को भी मिलती है। Volume based discount for corporate and regular customers, उसके बाद वॉल्यूम बेस्ड डिस्काउंट मिल जाता है CASH ON DELIVERY। तो ये सारे फीचर्स हैं हमारी जो स्पीड post होती है उसके।
उसके बाद है कंपनसेशन, नुकसान की भरपाई। अब इसमें हमारे पास क्या है कि टाइम बाउंड होता है कि इतने भी दिन के भीतर भीतर या इतने टाइम के भीतर भीतर जो आपका आर्टिकल है वो आपके एड्रेस पे पहुंच जाएगा जहां भी आप उसको भेजना चाहते हैं। बट इसमें क्या है, अगर इसमें डिले हो जाती है तो उसकी नुकसान की भरपाई कैसे होगी, तो वो डिपार्टमेंट आपको इसके लिए नुकसान की जो भरपाई है वो भी देगा। तो इसमें क्या है, अगर आपका आर्टिकल देरी से पहुँचता है, जो टाइम बाउंड है उसके बाद पहुँचता है, तो स्पीड post चार्जेस, जो भी आर्टिकल के स्पीड post चार्जेस आपने दिए हैं वो आपको मिलेंगे। और अगर आपका आर्टिकल लॉस हो जाता है या डैमेज हो जाता है, आपका आर्टिकल जो है गुम हो जाता है या फिर ख़राब हो जाता है, नुकसान हो जाता है उसमें कुछ, तो क्या होता है, double of speed post charges और one thousand rupees whichever is less. इसको बिल्कुल ध्यान से समझिए कि या तो आपको स्पीड post चार्जेस के डबल मिलेंगे या फिर आपको एक हज़ार रुपये मिलेगा। इन दोनों में से जो भी कम होगा वो आपको मिलेगा, ठीक है। एग्जाम में बिल्कुल आपसे ऐसे पूछा जाएगा double of speed post charges और one thousand rupees whichever is less या फिर which ever is more. तो आपको बिल्कुल अच्छे से इसको याद रखना है कि इन दोनों में से जो भी कम होगा वो आपको उसकी कंपनसेशन के रूप में मिलेगा। डिस्काउंट, अब इसमें डिस्काउंट भी मिलता है अगर आप डेली के दो हज़ार रुपये से एक लाख रुपये तक के स्पीड post आर्टिकल भेजते हैं तो आपको पाँच परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आप एक लाख रुपए से अधिक के स्पीड post आर्टिकल एक दिन में भेजते हैं तो आपको कितना डिस्काउंट मिलेगा, टेन परसेंट। बट इसमें क्या है हमारे पास कि only applicable with same sender's address, जो हमारा सेंडर है उसका जो एड्रेस है वो सेम होना चाहिए, कि जो भेजने वाला है उसका जो एड्रेस लिखा जाएगा वो सेम होना चाहिए, तब आपको ये डिस्काउंट मिलेगा। उसके आगे TRANSIT NORMS, अभी पीछे बताया जैसे कि इसमें टाइम बॉन्ड मिलता है कि आपका जो आर्टिकल है इतने दिन के भीतर उसकी डिलीवरी होनी ही होनी है, अगर नहीं होती है तो आपको उसकी कंपनसेशन मिलती है, उसकी नुकसान की भरपाई मिलती है। तो इसमें क्या है हमारे पास कि अगर आप लोकल के लिए कोई आर्टिकल भेज रहे हैं तो उसकी जो डिलीवरी है एक से दो दिन में हो जाएगी। अगर मेट्रो टू मेट्रो भेज रहे हैं तो एक से तीन दिन में उसकी डिलीवरी होगी। State capital to state capital भेज रहे हैं एक से चार दिन में उसकी डिलीवरी होगी। सेम स्टेट में एक ही राज्य में आप आर्टिकल कोई भेज रहे हैं तो उसकी भी डिलीवरी एक से चार दिन में होगी। और rest of the country four to five days, और बाकी आप देश में कहीं भी भेज रहे हैं तो चार से पाँच दिन में उसकी डिलीवरी हो जाएगी। Tariff exclusive of taxes as notified by central government, तो इसके ऊपर जो भी टैरिफ पे जो भी टैक्सेस वगैरह लगते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट निर्धारित करती है, वो नोटिफाई करती है। उसके बाद है हमारा प्रूफ ऑफ डिलीवरी, पीओडी की फुल फॉर्म क्या होती है, proof of delivery. Ten rupees per article in addition of speed post charges. तो प्रूफ ऑफ डिलीवरी अगर आप साथ में लगाना चाहते हैं कि आपका जो आर्टिकल है उसकी डिलीवरी हो गई है, उसका जो प्रूफ है, उसका प्रमाण है, अगर वो आपको साथ में लगाना है तो आपको प्रत्येक आर्टिकल के ऊपर जो भी चार्जेस लगेंगे उसके साथ दस रुपये एक्स्ट्रा उसके ऊपर फीस लगेगी प्रूफ ऑफ डिलीवरी लगाने के लिए। Article for delivery in branch office take one additional day. अगर आपने कोई भी article post branch post office के लिए भेजा है, जो हमारे बीओ होते हैं, तो वो एक दिन उसमें एक्स्ट्रा आप जोड़ लीजिए कि जो भी उसमें लोकल के लिए अगर एक से दो दिन है तो आप उसमें रख लीजिए, जो अगर आपने बीओ के लिए भेजा तो उसमें वो दो की जगह तीन दिन हो जाएगा, ठीक है, उसमें एक दिन एक्स्ट्रा लगता है।
INTERNATIONAL SPEED POST, अब हमारी जो अंतर्राष्ट्रीय स्पीड post है, इसमें क्या है हमारे पास E M S speed post express mail service by U P U, universal postal union. क्या बोलते हैं? E M S express mail service. आपको याद रखना है एक्सप्रेस मेल सर्विस क्या होती है? INTERNATIONAL SPEED POST. Premium and time bound international postal service for documents and merchandise. तो ये भी हमारी प्रीमियम एंड टाइम बाउंड एक सर्विस होती है, INTERNATIONAL SPEED POST होती है, जो दस्तावेज या सामान भेजने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। Booking almost all the departmental post office, तो इसकी जो बुकिंग है वो भी हमारे पास लगभग सभी डिपार्टमेंट में जितने भी post ऑफिस होते हैं वहाँ पे हो सकती है। In metro and other major cities, metro या फिर जो अदर मेजर जो बड़ी सिटीज़ होती हैं वहाँ पे क्या होता है, इसकी जो बुकिंग होती है book till late in the evening, तो देर शाम तक इसकी बुकिंग होती रहती है। Internet based track and trace facility, और इसमें भी आपको इंटरनेट बेस्ड ट्रैक और ट्रेस फैसिलिटी मिल जाती है। मैक्सिमम वेट 35 किलोग्राम्स, हमारी INTERNATIONAL SPEED POST होती है, ई एम एस होती है, इसका मैक्सिमम वेट भी 35 किलोग्राम्स हो सकता है। Size shall not exceed 1.5 metre for any one dimension, तो किसी एक डायमेंशन का जो आपका साइज है वो 1.5 मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। Sum of length plus greatest circumference, और इसकी लंबाई प्लस इसकी सबसे बड़ी परिधि, इन दोनों का जोड़ जो है वो भी 3 मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। सम इंपॉर्टेंट डिलीवरी स्टैंडर्ड्स, कुछ हमारे पास अभी हमारे पास क्या है कि ये मोस्टली कुछ ऐसी कंट्री है हमारे पास जहाँ के लिए मोस्टली जो आर्टिकल है वो भेजे जाते हैं, तो उनके लिए आपसे पूछ लिया जाता है कि कितने दिन में आपका ये आर्टिकल यहाँ पे पहुँच जाएगा। जैसे ऑस्ट्रेलिया के लिए भेजा है तो 4 टू 8 डेज, बांग्लादेश के लिए 3 टू 7 डेज, कनाडा के लिए 5 टू 9 डेज, चाइना के लिए 4 टू 9 डेज, फ्रांस के लिए 4 टू 8 डेज, जर्मनी के लिए 4 टू 8 डेज, जापान के लिए 3 टू 6 डेज लगेंगे, नीदरलैंड और न्यूजीलैंड के लिए 4 टू 8 डेज, सिंगापुर के लिए 3 टू 6 डेज, श्रीलंका के लिए 3 टू 7 डेज, यूएई के लिए 4 टू 8 डेज, यूके के लिए 2 टू 6 डेज और यूएसए के लिए 4 टू 7 डेज। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं जहाँ के लिए मोस्टली आर्टिकल भेजे जाते हैं, तो पूछ लिया जाता है कि इनको लिए यहाँ पहुँचने के लिए आर्टिकल का कितना टाइम लगेगा। इंटरनेशनल ई एम एस जो हमारे INTERNATIONAL SPEED POST आर्टिकल होते हैं, कस्टम एग्जामिनेशन मस्ट, उनकी कस्टम एग्जामिनेशन होना बहुत ही ज़रूरी है। और इसके लिए कौन-कौन से फॉर्म यूज़ किए जाते हैं तो वो है CN22 and CN23। Exam में पूछ लिया जाता है कि CN22 और CN23 form किसके लिए यूज़ किए जाते हैं, तो कस्टम एग्जामिनेशन के लिए जो भी INTERNATIONAL SPEED POST आर्टिकल होते हैं उनकी कस्टम एग्जामिनेशन के लिए इन फॉर्म्स का यूज़ किया जाता है। जो हमारे CN22 form है इसका यूज़ कब किया जाता है, जब आर्टिकल की जो वैल्यू है वो 300 एस डी आर से नीचे हो, और CN22 form का तब यूज़ किया जाता है जब इनकी वैल्यू जो भी आर्टिकल आप भेज रहे हैं उसकी जो वैल्यू है 300 एस डी आर से अधिक हो। एस डी आर की फॉर्म होती है स्पेशल ड्राइंग राइट। तो ये हो गया हमारे पास CN22 और CN23 जो फॉर्म्स होते हैं इनका यूज़। 300 एस डी आर से नीचे है आर्टिकल तो CN22, 300 S D R से ऊपर है तो CN22 important है हमारे पास।
कंपनसेशन चार्जेस, क्षतिपूर्ति प्रभार। तो हमारी जो INTERNATIONAL SPEED POST है इसमें कंपनसेशन चार्जेस कैसे मिलते हैं? अगर डिले हो जाती है और डिफरेंस बिटवीन ईएमएस चार्जेस और रजिस्टर्ड post चार्जेस, अगर आपका जो आर्टिकल है वो देरी से पहुंचता है तो क्या होता है, जो भी ईएमएस चार्जेस है और जो हमारे रजिस्टर्ड post चार्जेस हैं इन दोनों का डिफरेंस निकाला जाएगा, वो आपको कंपनसेशन के रूप में दिए जाएंगे। लॉस और डैमेज होने पर थर्टी एस डी आर, अगर आपका आर्टिकल जो है वो गुम हो जाता है या डैमेज हो जाता है तो आपको थर्टी एस डी आर मिलेंगे। उसके बाद हमारा आता है BUSINESS PARCEL, premium surface service for requirement of business customers. जो हमारा BUSINESS PARCEL है ये एक सरफेस सर्विस है और किसके लिए? हमारे बिजनेस कस्टमर्स के लिए। Features available throughout the country, तो ये पूरी कंट्री में अवेलेबल है। वेट मिनिमम टू किलोग्राम्स और मैक्सिमम थर्टी फाइव किलोग्राम्स, क्योंकि वेट लिमिट क्या है कि मिनिमम कम से कम आपको दो किलोग्राम। अब इसमें ऐसा तो नहीं है कि आपको सिर्फ दो किलोग्राम का ही भेजना है, अगर आपका आर्टिकल कम भी है तो इसमें क्या होता है, अब इसमें हमारे पास कुछ आपको मैं जैसे बताता हूँ कि मान लीजिए आपका कोई आर्टिकल है, उसमें आपको वेट लिमिट दिया कि मिनिमम उसमें टू किलोग्राम वेट लिमिट है, तो उसमें क्या है कि अब आप उसके बीच में कुछ और तो डाल के भेज नहीं सकते। तो इसका क्या मतलब होता है कि अगर आपका आर्टिकल अगर मान लीजिए दो किलोग्राम उसकी वेट लिमिट है मिनिमम, तो आप आर्टिकल भेज रहे हैं मान लीजिए एक किलोग्राम तक, उसके ऊपर जो चार्जेस लगेंगे वो दो किलोग्राम के जो चार्जेस हैं उसके हिसाब से लगाए जाएंगे, ठीक है। ये होता है हमारे पास मिनिमम, ठीक है, उसकी वेट लिमिट का मतलब, और मैक्सिमम थर्टी फाइव किलोग्राम्स उसका हो गया। Dimension, maximum length in any direction, तो उसकी किसी भी डायरेक्शन में अब मैक्सिमम जो लेंथ है, अधिकतम लंबाई जो है वो कितनी हो सकती है, वन पॉइंट फाइव मीटर, और लेंथ प्लस ग्रेटेस्ट सरकमफ्रेंस, लंबाई प्लस उसकी सबसे बड़ी परिधि थ्री मीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। Facilities, internet based track and trace facility, door step delivery, free pickup for, from their premises, insurance, volume discount, cash on delivery, तो ये सारी इसमें आपको BUSINESS PARCEL में मिल जाएंगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज हम यहीं तक करेंगे, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.